HARYANA की सरकार जल्द ही सात नगर निगमों में चुनाव कराने जा रही है। सभी जिलों के संशोधित ड्राफ्ट चंडीगढ़ पहुँच गए हैं और चुनाव की तैयारी अंतिम चरण में चल रही है और इस दौरान सरकार विपक्षी विधायकों के काम को सार्वजनिक भी करेगी। चुनाव को लेकर सरकार की क्या तैयारी है, इस बारे में हमारे संवाददाता ने कैबिनेट मंत्री कृष्ण लाल पंवार से खास बातचीत की।
हमारे साथ प्रदेश के परिवहन और जेल मंत्री कृष्ण पंवार जी हैं। पंवार साहब, आजकल हलचल बढ़ गई है क्योंकि चुनाव नजदीक आ गए हैं। सबसे पहला सवाल तो ये है कि नगर निगम चुनाव का लोग इंतजार कर रहे हैं। पानीपत की कई नगर निगमों की जो सूचियां हैं, ड्राफ्ट वो बन के जा चुकी है, अब नोटिफिकेशन होगा, चुनाव होने हैं, अंदर खाते तैयारियां चल रही हैं।
इसके लिए निश्चित तौर पर जो नगर निगम के चुनाव हैं उनके लिए सारा ड्राफ्ट बन करके उनकी वार्ड बंदी होकर के सरकार के पास जा चुकी है। तो माननीय मुख्यमंत्री जी ने कैबिनेट में भी और लोकल बोर्ड मिनिस्टर भी थे, तो सबके सामने ये जो विषय आया तो माननीय मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रजातंत्र के अंदर चुनाव तो बहुत ज़रूरी है। तो लोकसभा है, असेंबली है, पंचायत है, जिला परिषद है, ब्लॉक समिति है, नगर पालिकाएँ हैं, नगर निगम है, तो निश्चित तौर पर चुनाव होंगे।
दूसरी बात यह है, जैसे सुभाष बराला आपकी पार्टी के अध्यक्ष हैं, वो कह चुके कि हम पार्टी सिंबल पर चुनाव लड़ेंगे, ये पक्का है पार्टी सिंबल पर ही चुनाव लड़े जाएँगे नगर निगम के।
इसके लिए ये पार्टी संगठन का काम है। प्रदेश के अध्यक्ष ने जो बयान दिया है तो निश्चित तौर पर माननीय मुख्यमंत्री से संगठन से ऊपर लेकर उन्होंने बात की, तो ये संगठन का ये विषय है, जो संगठन जो तय करेगा तो निश्चित तौर पर कार्यकर्ता उसको इम्प्लीमेंट करेंगे।
मुख्यमंत्री और आपकी सरकार कहती है सबका साथ सबका विकास। मुख्यमंत्री ने नब्बे की नब्बे विधानसभा क्षेत्रों में दौरे किए हैं, विकास कार्यों की घोषणा की है, लेकिन कांग्रेस के एमएलए वो कई बार ये कहते हैं जी हमारे यहाँ काम नहीं हो रहे, अगर मीडिया से जब बात होती है, और ऐसे ही इनेलो वाले भी कहते हैं। सरकार क्या इस बात के लिए तैयार है? अगर आप ये कहते हैं कि मुख्यमंत्री की छियालीस सौ घोषणाओं में से 80 परसेंट घोषणाएँ पूरी हो चुकी हैं, विपक्ष के जो एमएलए कांग्रेस इनेलो के, उनके क्षेत्र में क्या क्या काम हुए, सरकार वो सूची जारी कर सकती है ताकि पारदर्शिता लोगों के सामने आए।
इसके लिए निश्चित तौर पर माननीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी ने नब्बे के नब्बे विधानसभा क्षेत्रों का दौरा किया है और सभी में सभी विधानसभा में जो डिमांड आई है उनकी घोषणाएँ भी की हैं और उनकी इम्प्लीमेंट की। अस्सी परसेंट से ज़्यादा वो इम्प्लीमेंट हो चुकी हैं। कुछ कोर्ट केसेस की वजह से, कुछ फिजिबिलिटी ना बनने की वजह से वो घोषणाएँ अभी पूरी नहीं हुई, लेकिन माननीय मुख्यमंत्री सोचे जल्दी उनको पूरा कर लिया जाए। और जो विपक्ष के लोग इस प्रकार के जो आज माननीय मनोहर लाल पर भारतीय जनता पार्टी पर आरोप लगा रहे हैं विकास की दृष्टि से, तो निश्चित तौर पर वो गलत बयानबाजी कर रहे हैं। तो पूरे प्रदेश में माननीय मुख्यमंत्री से ही बात करूंगा, विशेष तौर से जो विपक्ष के जो लोग हैं जो इस प्रकार की आवाज़ उठा रहे हैं, तो उनके विधानसभा क्षेत्रों में इस चार साल के कार्यकाल में कितने काम हुए हैं वो पब्लिक के सामने उजागर किए जाएं, तब उनको पता लगेगा जो बयानबाजी कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं।
कांग्रेस के लोग ये कह रहे हैं कि मुकाबला प्रदेश में बीजेपी वर्सेस कांग्रेस होगा, ये कांग्रेस के लोगों का दावा है कि हमारे और बीजेपी के बीच मुकाबला है। दूसरी बात यह कि जैसे मुकाबला अशोक तंवर कह रहे हैं कि 10 की 10 लोकसभा सीटें कांग्रेस जीतेगी और 80 विधानसभा सीटें जीतेगी।
चाहे भूपेंद्र सिंह हुड्डा है, चाहे कुमारी शैलजा है, रणदीप सुरजेवाला है, कैप्टन अजय सिंह है, इन सब के आप अनाउंसमेंट जो क्लब कर लेंगे तो 10 लोकसभा सीट हैं, ये भी मल्टीप्लाई करेंगे, ये भी बढ़ जाएंगी, नब्बे की सीट विधानसभा की हैं, ये भी बढ़ जाएंगी। अलग अलग इनके दावे हैं, उनको क्लब कर लिया जाए तो संख्या बहुत बढ़ जाएगी। तो निश्चित तौर पर ये जो बयानबाजी, क्योंकि कांग्रेस का संगठन है आपस में बिखरा हुआ है, वो एक नहीं है, और भारतीय जनता पार्टी का संगठन मजबूत है, हम सब एक हैं और निश्चित तौर पर HARYANA प्रदेश में बीजेपी सरकार रिपीट करेगी।
देखना यह है कि जैसे जैसे चुनाव नजदीक आ रहे हैं किस तरह का माहौल बनता है, लेकिन ये मानना होगा कि पिछले दो महीनों में बीजेपी की स्थिति HARYANA में मजबूत हुई है। कैमरामैन धर्मवीर के साथ Devendra Kathuria, total news, Panipat bureau.